चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए मथुरा से भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी हेमा मालिनी पर बयान देते समय रणदीप सुरजेवाला की जुबान फिसल गई। उन्होंने हेमा मालिनी पर आपत्तिजनक बयान दे दिया। उसके बाद कुछ दिनों तक भाजपा और कांग्रेस के बीच हमले व बचाव का सियासी घटनाक्रम जारी रहा। अब इस मामले पर चुनाव आयोग ने संज्ञान लेते हुए रणदीप सुरजेवाला को नोटिस थमा दिया है। चुनाव आयोग ने भाजपा नेता हेमा मालिनी के खिलाफ टिप्पणी के लिए कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला को नोटिस जारी कर दिया है। चुनाव आयोग ने कहा है कि 11 अप्रैल 2024 को शाम 5 बजे तक रणदीप सुरजेवाला को नोटिस का जवाब देना होगा।